बात करते हैं अब दिल्ली की भीषण गर्मी के बीच देश की राजधानी दिल्ली पानी की भारी किल्लत से जूझ रही है। बूंद बूंद पानी के लिए तरसती दिल्ली के कई इलाकों में पानी के लिए अफरा तफरी का माहौल देखा जा रहा है। हालत यह है कि दिल्ली के कई इलाकों में टैंकर्स से पानी की सप्लाई हो रही है। चाणक्यपुरी, वसंत विहार, अशोक नगर, आनंद पर्वत समेत तमाम इलाकों में टैंकर के जरिए पानी पहुंचाया जा रहा है। टैंकर्स के आते ही पानी भरने के लिए धक्का मुक्की शुरू हो जाती है। कई इलाकों में तो भगदड़ जैसे हालात बन जा रहे हैं। अब जल संकट को देखते हुए केजरीवाल सरकार सख्ती करने का ऐलान कर चुकी है। दिल्ली में पानी की बर्बादी करने वालों से दो हजार रुपए वसूले जाएंगे। तो पानी के अवैध कनेक्शन काटने की भी तैयारी हो रही है। दिल्ली जल बोर्ड की दो सौ टीम आज से अलग अलग इलाकों में निगरानी करने वाली है। ये टीमें पाइप से कार धोने, पानी की टंकियों के ओवरफ्लो होने और कंस्ट्रक्शन साइट पर पीने के पानी के इस्तेमाल पर नकेल कसेगी। इसके साथ ही दिल्ली सरकार सेंट्रल वाटर टैंकर का वॉर रूम तैयार करने की दिशा में काम कर रही है और इसके जरिए दिल्ली वालों को उन्नीस सौ सोलह पर कॉल करके वाटर टैंकर भेजने का इंतजाम किया जा रहा है। लेकिन भीषण गर्मी के चलते पानी की जो किल्लत है इस वक्त दिल्ली वालों के लिए भारी पड़ते दिख रही है। अलग अलग इलाकों की आप तस्वीरें देखिए, चाणक्यपुरी, वसंत विहार, हर जगह पर आपको टैंकर्स के लिए लोग मारामारी करते नजर आएंगे। गीता कॉलोनी, रंगपुरी।
टैंकरों के चक्कर में बैठने पड़, पड़ना पड़ता है यहाँ पे।
ये अभी टैंकर आया था, किसी के खाली रह गए, किसी के भर गए, ऐसा ही है।
पानी तो हरियाणा रोके चाहे जो लोग पब्लिक के लिए तो परेशानी हो रहा है, तो सरकार की व्यवस्था करना है। वोट मांगने के लिए सरकार आ जाता है, हमारी जनता के देखने के लिए सरकार नहीं है।
दिल्ली सरकार aam aadmi party की सरकार बनी तब से ये त्राहि त्राहि माम कर रहे हैं और लोग कहते हैं कि हम aam aadmi party हैं।
केजरीवाल सरकार को चाहिए फ्री पानी, हमको नहीं चाहिए।
बहका के वोट ले लेते हैं लेकिन पानी का कोई साधन नहीं करते हैं। आज कितने वर्षा हो गई हमको।
टैंकर आता है, टैंकरों में इतनी लड़ाइयाँ होती है कि पूछो मत, हाहाकार मच जाता है, थाना पुलिस होती है रोज।
हमारे बच्चे काहे से पियेंगे, टांट खराब है गई है, पानी ढो ढो के सिर पे धर जाते थे।
कैसे पी रहे, देखो ना कैसे पी रहे हैं, नहीं मिल रहा पानी।
पानी के लिए तरस रहे, बूंद बूंद के लिए। दिल्ली सरकार की तू है दिल्ली सरकार के ऊपर, ऐसी दिल्ली सरकार कहीं नहीं है जिस जितनी यहाँ की खराब दिल्ली सरकार। केजरीवाल महागंदा, अपना उल्लू सीधी का केजरीवाल ने पब्लिक के बारे में कुछ नहीं सोचा।
पचास डिग्री टेम्परेचर में अपने हलक की प्यास बुझाने के लिए घंटों टैंकर का इंतजार और फिर टैंकर पहुंचते ही उसके पीछे भगदड़ के ये हालात बता रहे हैं कि राजधानी दिल्ली में जल संकट कितना भयावह हो गया है। कहीं घंटों इंतजार के बाद पहुंचे टैंकर के पीछे भगदड़ के हालात हैं, तो कहीं इंतजार के बाद भी हाथ खाली हैं।
पीने के पानी के लिए, रोज़मर्रा के इस्तेमाल के पानी के लिए आप लोग कितना कितने देर इंतज़ार करते हैं, कितने कितने घंटे लग?
पूरा पूरा दिन इंतजार करते हैं, टैंकर का इंतजार करना पड़ता है। टैंकर जब आता है जब ही पानी मिलता है पीने वाला।
नहीं है, हम बच्चे आते हैं, बुढ़े हो गए पानी ढोते ढोते यहाँ पे। अभी तक ये समस्या खत्म नहीं हुई। हमेशा आते हैं लोग यहाँ, ये होगा वो कुछ नहीं होता यहाँ पे।
गर्मी में कितनी दिक्कत हो रही है? ये पीने का पानी है जो आप भर रहे हैं,
गर्मी में नहीं, ये पीने का नहीं, पीने का पानी टैंकर से आता है।
टैंकर कितने देर देरों में आता है? कि क्या सुबह शाम टैंकर यहाँ पे आता है?
भाई इधर आ जाओ, आना जरा।
सुबह शाम टैंकर यहाँ पे आता है,
सवेरे आते हैं, शाम भी हो जाती है, रात भी हो जाती है टैंकरों में।
इंतजार करना पड़ता है।
हाँ, इंतजार करना पड़ता है।
भी कम से कम सात आठ घर होते हैं, बल्कि ज़्यादा बता रहा हूँ, कम ही बता रहा हूँ, आपको ज़्यादा बता रहा हूँ, तो उस हिसाब से भी लगा लो, नहीं हो पाता है।
बिल्कुल संकरी गलियां हैं, जो टैंकर आते हैं कुसुमपुर पहाड़ी में वो नीचे ही रुक जाते हैं, तो जो गलियों के ऊपर के घर हैं वो लोग नीचे घंटों लाइनों में लगते हैं। फिर ऐसी साइकिलों के माध्यम से जो है वो कंटेनर पानी के भर के अपने घर तक ढोते हैं।
सुबह सुबह लोग अपने अपने काम पर जाने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन राजधानी दिल्ली में इन दिनों लोग सुबह उठ रहे हैं तो सबसे पहले उन्हें पानी की चिंता सता रही है। काम पर जाने से पहले लोग पानी की बाल्टी, डिब्बे और दूसरे बर्तन लेकर लाइन में लग जाते हैं, जहां घंटों तक टैंकर के आने का इंतजार करना पड़ता है। और जब टैंकर आता है तो पानी के लिए किस तरह की मारामारी मचती है वो आप देखिए। ये उस दिल्ली की तस्वीरें हैं जिसके मुख्यमंत्री पंजाब और देश के दूसरे हिस्सों में जाकर तारीफ करते करते नहीं थकते हैं। मुफ्त पानी के इंतजाम करने के अपनी सरकार के इंतजाम की तारीफ में कसीदे पढ़ते हैं, लेकिन सच्चाई क्या है, जमीन पर इन तारीफों की हकीकत क्या है, वो आप इन तस्वीरों में देखिए।
टैंकरों के चक्कर में बैठने पड़, पड़ना पड़ता है, यहाँ पे बैठे रहते हैं हम लोग।
यहाँ बहुत ज़्यादा तकलीफ है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
ऐसा ही है, अभी टैंकर आया था, किसी के खाली रह गए, किसी के भर गए, ऐसा ही है।
पानी तो हरियाणा रोके चाहे जो लोग पब्लिक के लिए तो परेशानी हो रहा है, तो सरकार की व्यवस्था करना है। वोट मांगने के लिए सरकार आ जाता है, हमारी जनता के देखने के लिए सरकार नहीं है।
राजधानी दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं जहां दिन निकलने के साथ ही लोग पानी की तलाश शुरू कर देते हैं। कोई साइकिल पर गैलन लेकर निकलता है तो किसी को ई रिक्शा का सहारा है।
बहुत परेशान है सर हम यहाँ पर पानी के लिए, दिनों रात कर, इतनी मेहनत करते हैं पानी के, जब भी हमें पानी नहीं मिलता है। टैंकर लेने जाओ पाँच पाँच सौ रुपये मांगते हैं टैंकर वाले, जल बोर्ड वाले। इतनी दिक्कत हमें पानी की, ना बोरिंग का मिलता है ना हमें पीने का मिलता है। पैसे खर्चते हैं जब जाके हमें पानी मिलता है यहाँ पे। सुबह सर हम नहीं चाय नहीं पानी नहीं, भगवान का नाम सर पहले गैलने हाथ में पकड़ते जब पानी भरते हैं। ये हालात हैं। सत्तर साल की बुढ़िया यहाँ पर जो पानी साइकिलों से लेके जाती है, ये देखो लकवे की मरीज ये पानी के लिए खड़ी हुई है। मैं हैंडीकैप हूँ, मैं पानी के लिए खड़ी हूँ। ये देख लो क्या हाल है, पानी इस तरीके भरा जा रहा है, हम पानी के लिए तरस रहे बूंद बूंद के लिए।
ये ये दो डब्बे पूरे दिन चल जाएंगे?
पूरे दिन कहाँ चलते, दो घंटे नहीं चलते, एक हफ्ते में
एक हफ्ते में
एक हफ्ते में टैंकर
आ जाए तभी ये पंद्रह पंद्रह दिन हो जाते हैं भैया, पानी के लिए भागते रहते हैं।
दिक्कत पानी की बहुत है भैया, मेन पानी की दिक्कत है। जल बोर्ड जाओ वो कहते कोई गाड़ी नहीं, पानी नहीं मिलेगा। अब बताओ हफ्ता बाद तो हम आज हमारे दस दिन हो गए टैंकर का, अब कल जाएंगे बारह दिन पे, कल आज ग्यारह दिन हो गए।
पानी कैसे पियोगे?
अब कैसे पी रहे, देखो ना कैसे पी रहे हैं।
साल दर साल गर्मियों में पानी की कमी से जूझती दिल्ली के लोग इस बार कुछ ज्यादा ही परेशान हैं। दिल्ली को हर दिन एक सौ उनतीस करोड़ गैलन पानी चाहिए, लेकिन सप्लाई करीब सत्तानवे करोड़ गैलन की हो पा रही है, यानी बत्तीस करोड़ गैलन प्रतिदिन पानी की कमी दिल्ली वालों को है। बूंद बूंद के लिए तरस रही दिल्ली वासियों का सब्र अब जवाब देने लगा है और उसका गुस्सा अब सड़क पर दिखने लगा है।
और आपने देखा कि किस तरह से लोग पानी के लिए तरस रहे हैं, मारामारी तक हो रही है, लेकिन सरकार को लेकर भी लोगों के अंदर रोष नजर आ रहा है। हमारी रिपोर्ट आपने देखी, अब आपको बताते हैं कि किस तरह से बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। आपको अब ले चलते हैं दिल्ली के न्यू अशोकनगर, जहां पर लोग सुबह से ही पानी के लिए जद्दोजहद करते दिखाई दे रहे हैं। आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर आप देखिए कि जैसे टैंकर आते हैं लोगों की लंबी कतार लग जाती है, सब अपना अपना बाल्टी या दूसरे बॉटल्स लेकर पहुंचते ताकि वो पानी को जमा करके रख सकें। हमारी सहयोगी अनामिका भी यहाँ पहुंची, लोगों की उन्होंने शिकायत सुनी, लोग गर्मी से परेशान हैं, क्या कह रहे हैं लोग, सुनते हैं।
दिल्ली की जल मंत्री का कहना है कि राजधानी में इमरजेंसी जैसी सिचुएशन है, पानी की किल्लत चल रही है, जल संकट में इस समय दिल्ली वाले जूझ रहे हैं। इस समय हम मौजूद हैं न्यू अशोक नगर की एक कॉलोनी में, जहां पानी की कमी इतनी है कि लोग जब टैंकर आया तो पानी के लिए झपटने लगे हैं।
ज्यादा हो रही है,
बहुत ज्यादा कमी है यहाँ पे। पानी के लिए हम देख रहे हैं कि मारा मारी हो रही है।
हाँ, बहुत मारा मारी आ रही है पानी की यहाँ पे बहुत ज्यादा।
पहले कितनी आती थी?
पहले ज्यादा आती थी, छोटी गाड़ियाँ
गाड़ी आता। अभी बीच में अब गर्मी के टाइम हो गया है तो दो गो तीन गो गाड़ी आती है, पानी मिलता है नहीं, घूम के जाती है हम लोग।
कितनी देर से खड़े हो?
और ये छह बजे से।
छह बजे से खड़े हो, साढ़े सात तक गाड़ी।
हाँ, मिलेगा नहीं मिलेगा, आज तो मिल ही जाएगा।
पानी का बहुत भरता है, गाड़ी नहीं, पहले दस बारह गाड़ी आता था, अब एक ही गाड़ी आता है। पानी का बहुत दिक्कत हो रहा है यहाँ पे। ये, ये सबको पानी मिल भी नहीं पाएगा,
सबको पानी नहीं मिल पाएगा, ये पूरा टैंकर पर्याप्त नहीं है, तस्वीरें चाहे दिल्ली का मयूर विहार हो, न्यू अशोक नगर हो, वसंत विहार हो, चाणक्यपुरी हो, सभी जगहों में ऐसी ही तस्वीरें हैं।
नहीं मिल पाता है पानी। नहीं है पर्याप्त।
लोग सुबह सुबह पानी की लाइनों में लगे हुए हैं ताकि पीने का पानी कम से कम वो सुरक्षित कर ले। पानी लेके जा रहे हो?
बस यही दस लीटर।
दस लीटर पानी के लिए कितनी देर इंतजार किया?
आधा घंटा हो गया हमें आए, सात बजे आई थी मैं।
अच्छा, पानी बोला जा रहा है कि कम आ रहा है, ऐसा हो रहा है इस इलाके में?
गाड़ियाँ बहुत कम आ रही हैं।
गाड़ी कम आ रही है।
हम्म, गाड़ियाँ ज्यादा आनी चाहिए ना गाड़ियाँ।
गर्मी का समय पानी ज्यादा लगता है।
हाँ,
तो आपका गुजारा हो जाएगा इस एक बाल्टी में?
दो ही लोग हैं हम, हो जाएगा हमारा तो।
हाँ जी।
कितनी दूर है घर यहाँ से?
हमारा बहुत दूर घर है।
बहुत दूर है।
हाँ।
कितना परेशान हो पानी के लिए?
बहुत परेशान है, पानी नहीं मिलता है, बहुत परेशान है।
गर्मी में ज्यादा परेशानी कितने लोग हैं घर पे?
ज्यादा परेशानी होती है। हमारे घर पे पाँच छह लोग हैं।
पाँच छह लोगों के लिए एक हो जाएगा इससे पानी?
अब नहीं भी होगा तो गुजारा करेंगे, क्या करें।
आपने भर लिया है पानी? मिल गया आपको पानी?
मिल गया, एक डिब्बा मिला है, बहुत जबरदस्ती से एक डिब्बा मिलता है। बहुत दिक्कत होती है, गाड़ी यहाँ आती नहीं है समय से। एक एक डिब्बा मिलता है, उसमें भी लड़ाई भिड़ाई होता रहता है सब में।
और दिल्ली के अशोकनगर के बाद IndiaTV संवाददाता अनामिका चाणक्यपुरी के संजय कैंप तक पहुंची। यहां भी लोग सुबह से ही टैंकर का इंतजार करते दिखे और जब टैंकर पहुंचा तो लोगों में अफरा तफरी मच गई। कोई टैंकर के ऊपर चढ़ने लगा तो कोई पाइप लेकर दौड़ा, लेकिन यहाँ के लोगों को निराश तब हाथ लगी, पीने के साफ पानी की जगह मिट्टी वाला पानी मिलना शुरू हुआ। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये वसंत विहार के संजय कैंप की तस्वीर है, जहां पर लोग लंबी कतार लगाकर खड़े थे कि पानी मिलेगा। टैंकर आ गई, पाइप भी लगा, लेकिन जब पानी आने लगा तो लोग काफी निराश हुए क्योंकि जो पानी था वो साफ नहीं था, मिट्टी वाला पानी था।
और ऐसी तस्वीरें दिल्ली के हर एक इलाके से आ रही हैं। एक सौ उनतीस करोड़ गैलन प्रतिदिन पानी की डिमांड है और छियानवे दशमलव नौ करोड़ गैलन प्रतिदिन की सप्लाई हो रही है। तो आप देख रहे हैं कि कितना ज्यादा इसमें करीब करीब तीस करोड़ गैलन प्रतिदिन तीस करोड़ गैलन प्रतिदिन की कमी आ रही है, जिसके वजह से लोगों को दिक्कत हो रही है।
ये तस्वीर राजधानी दिल्ली की है, जहां पे इस समय जल संकट मंडरा रहा है। जब दिल्ली जल बोर्ड का टैंकर इस इन इलाकों में आता है तो लोग कोशिश करते हैं कि सबसे पहले इन टैंकर्स में चढ़ के अपना पाइप डालें और पानी भर लें, क्योंकि इन लोगों को भी पता है कि पानी की कमी है और इस टैंकर में जितना पानी आया है ये पूरे इस इलाके के लिए पर्याप्त नहीं है। पानी के लिए मारामारी इस समय पूरी दिल्ली में हो रही है। और एक तस्वीर हम आपको संजय कैंप की दिखा रहे हैं, जहां पे यहाँ पे रहने वाले लोग सिर्फ इस टैंकर के पानी पर निर्भर करते हैं। पाइप के माध्यम से सबकी कोशिश है कि पहले जो टैंकर के ऊपर चढ़ जाएगा उसका जो बॉटल है पानी का, बर्तन है पानी का, वो भर पाएगा। कुछ लोगों से हम बात कर लेते हैं, लेकिन इस समय सबकी कोशिश है कि भैया कितनी कमी है यहाँ पे पानी की?
कमी है मैम, कमी है पानी की।
बच्चे जो है वो चढ़ रहे हैं उसमें, टैंकर के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर मारा मारी हो रही है।
हाँ हाँ, नहीं उतना मारा मारी नहीं होता, पानी थोड़ा सा जल्दी में चढ़ जाते हैं, सबको पानी मिल जाता है टैंकर से।
तुम अभी ऊपर चढ़ो, चोट लग जाती तो?
तो क्या करे, सरकार ने कुछ करा ही नहीं है। ऐ गिर जाएंगे तो क्या मरेंगे ना, कोई बात नहीं।
पानी की कमी ना हो, लेकिन
पानी की तो बहुत कमी है यहाँ पे। पानी लेट आता है कभी, और कभी जल्दी भी आ जाता है कि कोई भर नहीं पाता, आधा पानी आता है।
इस इलाके में जो लोग हैं वो सुबह से इंतजार कर रहे हैं। नौ बजे का समय हो चुका है, नौ बजे इस इलाके में पानी आया है और हर किसी की कोशिश है कि सबसे पहले पानी झपट ले, पानी भर ले, ताकि जो उनका पूरे दिन का काम है वो इसी पानी से होना है, वो हो जाए। आपने पानी भर लिया है?
हाँ मैम, भर गया पानी।
अच्छा, यहाँ पे मारा मारी हो रही है पानी के लिए?
हाँ, पानी की बहुत किल्लत होती है इधर। कभी आधा टैंकर आता है, कभी टैंकर बहुत लेट आता है, कभी आता ही नहीं है टैंकर यहाँ पे।
और कितना टैंकर आ रहे हैं अभी?
एक ही टाइम आता है टैंकर, वो भी लेट बहुत आता है।
जो अभी आ गया आ गया है,
हाँ, फिर पहले तो दो टाइम आता था, अब नहीं आता है दो टाइम।
दो टाइम नहीं आते, गर्मी में कम कर दिया है।
नहीं, कम कर दिया है।
दो टाइम में एक टाइम टैंकर आता है, वो एक टाइम में जल्दी नहीं आता है। नौ बजे साढ़े नौ बजे से ड्यूटी वाला सब है ना काम छोड़ छोड़ कर पानी भरने आता है।
सवेरे ही आठ सात बजे से यहाँ बर्तन लगाने चालू होता है, बच्चे भी बड़े भी। लेकिन परेशानी ये है कि सिर्फ अगर किसी वजह से ना चढ़ते हैं तो टैंकर के ऊपर तो हमें पानी नहीं मिल पाएगा, फिर चौबीस घंटे में प्यासा रहना पड़ेगा। मोल की बिसलरी आती है चालीस रुपए की, पचास रुपए की। मजदूर आदमी है, यहाँ कितने ले पाएंगे इस तरीके से, तो रिक्स भी लेना पड़ता है। चौबीस घंटे में एक टैंकर आता है मैडम।
ये पीने लायक पानी नहीं है। हालांकि ये दिल्ली जल बोर्ड की तरफ से ये पानी पीने के लिए मुहैया कराया जा रहा है, पर पानी की जो क्वालिटी है उसमें देख सकते हैं धूल है, मिट्टी है। ऐसा पानी दिल्ली के लोग जो हैं वो संजय कैंप के अलावा दिल्ली के कई ऐसे इलाके हैं जहां पीने को मजबूर हैं, जहां पानी नहीं आ रहा है। दो टाइम टैंकर का इंतजार करते हुए केवल एक टाइम टैंकर आ रहा है और मुश्किल से मुश्किल लोग जो हैं वो केवल एक से दो बाल्टी पानी लेके अपने घर जा रहे हैं। कार जो ये टैंकर भेज रही है ये पीने के पानी का भेज रही है, आपको साफ पानी मिल नहीं पा रहा है,
नहीं मिल पा रहा है, यही गंदा पानी आ रहा है। बोलते साफ पानी लाते लेकिन ये गंदा पानी आ रहा है।
मैम पानी की तो बहुत दिक्कत है, एक टैंकर आ रहा पूरे दिन में, बस
हो रही है यहाँ पे एक टैंकर आ रहा है, हो जा रहा पा रहा है गुजारा।
नहीं हो पा रहा गुजारा। अब इसमें क्या करेंगे, इतना इतनी बड़ा कैंप है, एक टैंकर आता है।
अच्छा, आप लोग ना सीधा टैंकर के ऊपर चढ़ते हैं, चोट वोट लग जाएगी तो?
जाने कितना बहुतों का चोट लगी है रिक्शा मैम, पानी तो भरना है रिक्शा।